दोस्तों आप सभी का फिर से एक बार बहुत बहुत वेलकम है आपके अपने ही चैनल target win fantasy पर। तो थंबनेल देख के आप समझ गए होंगे कि ये वीडियो किस बारे में है। तो यहाँ पर हम बात करने वाले हैं road safety world series के बारे में। तो इस साल जो इसका सेकंड सीजन होने वाला है तो वहाँ पर हम जो जो सब्जेक्ट के बारे में बात करेंगे वो आपको सबसे पहले एक बार दिखा देता हूँ। यहाँ पर शेड्यूल क्या रहेगा, मतलब कब से लेकर कब तक यहाँ पर टूर्नामेंट चलेगी, वेन्यूज कैसा रहने वाला है, टीम्स कौन कौन से रहेगी, उसके साथ आपके लिए बेस्ट fantasy tips क्या रहेंगे। साथ में पर हम SQUAD ANALYSIS भी करेंगे, मतलब आ, कौन सी टीम में कौन कौन से प्लेयर खेलने वाला है, कौन से यहाँ पर लेजेंडरी प्लेयर्स को आपको देखने को मिलेगी, स्पेशली कप्तानी के रूप में कौन कौन से प्लेयर रहेगा, तो सारे हम डिटेल्स में बात करेंगे। तो चलिए यहाँ पर सबसे पहले देखते हैं कि इस साल 10 सितंबर से लेके पहला अक्टूबर तक यहाँ पर मैच चलेगी, मतलब टूर्नामेंट चलेगी। तीन वेन्यू यहाँ पर, चार वेन्यू रहेगा, रायपुर, कानपुर, देहरादून और इंदौर। तो चार वेन्यू यहाँ पर मैच रहेगा, हर एक मैच यहाँ पर होगा। मतलब अभी तक तो फिक्स नहीं हुआ है कहाँ पर कौन से मैचेस होगा, लेकिन सोर्सेज के थ्रू जो न्यूज आया है तो उसके हिसाब से रायपुर में फाइनल होने का चांसेस है। तो गाइस देखिए, ये गई वेन्यूज की बात, शेड्यूल की बात। अब हम देखेंगे कि टीम्स यहाँ पर क्या क्या रहेगा। सबसे पहले हमारे इंडिया लेजेंड्स है, South Africa legends, Sri Lanka legends, Bangladesh legends, Australia legends, West Indies legends, England legends और न्यूजीलैंड लीजेंड्स। तो आ, लास्ट सीजन जो हुआ था वहाँ पर छः टीम थे, लेकिन इस सीजन देखिए और दो टीम बढ़ गए हैं, न्यूजीलैंड लीजेंड्स और आ, शायद मेरे हिसाब से बांग्लादेश लीजेंड्स बढ़ गए हैं। बांग्लादेश नहीं, यहाँ पर इंग्लैंड लीजेंड्स बढ़ गए हैं। बांग्लादेश लीजेंड्स तो लास्ट साल भी थी, वहाँ पर मोहम्मद रफ़ी कैप्टनसी कर रहे थे, आ, हमको जितना याद है। इंग्लैंड लीजेंड्स शायद बढ़ गए हैं, नहीं तो यहाँ पर सात थे और आठ हो गए, तो ऐसा कुछ है। लेकिन देखिए फिलहाल आठ टीम्स आपको खेलते हुए देखने को मिलेगी। तो दोस्तों अब हम आठ जो टीम है उनके पूरे जो स्क्वाड है वो आपको यहाँ पर डिटेल में दिखाएंगे, कौन कौन से प्लेयर यहाँ पर रहेगा, स्पेशली कौन कौन से प्लेयर आपको कैप्टन के रूप में देखने को मिलेगी, जो आ, हमारे मतलब पुराने जो खिलाड़ी है जिसको देखना हमें आ, मतलब बचपन में बहुत ज़्यादा पसंद थी, तो उनको आ, हमें फिर से एक बार देखने का मौका मिलेगा। तो चलिए हम देख लेंगे। तो दोस्तों road safety world series का हम यहाँ पर पहला स्क्वाड देखेंगे। देखिए श्रीलंका लेजेंड्स का स्क्वाड कैसा रहा है। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर आ, नाम है कौशल्या वीररत्ने, महिला उदयते, रमेश सिल्वा, असीला गुणारत्ने, चमारा सिल्वा, इसुर उदाना, चमारा कापुगेदरा, चमिंडा भास, चतुरंगा डे सिल्वा, Chinthaka Jayasinghe, Dhammika Prasad, Dilruwan Perera, Dilshan Manaweera, Ishan Jayaratne, Jeevan Mendis, Nuwan Kulasekara, Sanath Jayasuriya, Upul Tharanga, Thisara Perera. और गाइस यहाँ पर कप्तानी करेंगे तिलक रत्न दिलशान। तो दोस्तों देखिए बहुत ही ब्यूटीफुल स्क्वाड है, मतलब यहाँ पर देखिए बहुत बहुत बड़े बड़े प्लेयर है, सनत जयसूर्या, नुवान कुलासेकरा, उसी के साथ देखिए थिसारा पेरेरा भी है, इसुरु उदाना, साथ में और आ, कुछ कुछ प्लेयर्स आपको देखने को मिलेंगे, जैसे कि चमिंडा भास हो गए हैं, जिसको हमने देख के बड़ा हुआ है। तो ऐसे प्लेयर्स को आपको खेलते हुए देखने को मिलेगा किसकी तरफ से, श्रीलंका लेजेंड्स की तरफ से। तो अब दूसरा टीम जो है साउथ अफ्रीका लीजेंड्स, देखिए यहाँ पर कैप्टनसी करेंगे जॉन्टी रोड्स, उसी के साथ प्लेयर्स कौन कौन से रहेंगे एक बार देखिए, Alviro Petersen, Andrew Puttick, Eddie Leie, Garnett Kruger, Henry Davids जो कि डोमेस्टिक में बहुत ही एक मशहूर नाम है, आप शायद जानते होंगे, जिन्होंने साउथ अफ्रीका की डोमेस्टिक लीग देखा है। जैक्स रुडोल्फ, जोहन बोथा बहुत ही बड़े प्लेयर, एक अच्छे ऑफ स्पिन बॉलिंग करते हैं। जे वेंडरवाथ, लांस क्लूजनर, ये भी एक बहुत ही बड़ा लेजेंडरी प्लेयर है साउथ अफ्रीका की तरफ से। नॉरिस जोन्स, मखाया एंटनी, मतलब कितने बड़े गेंदबाज है आप सभी लोग जानते होंगे कि कितने ज़्यादा स्पीड में बॉलिंग करते थे। हालांकि अभी थोड़ा सा एज हो गया है, थोड़ा सा अभी धीरे से डालते हैं, लेकिन बहुत बड़े प्लेयर है। Morne van Wyk, T Tshabalala, Vernon Philander, Jeandre de Bruyn. तो गाइस ये रहेगा साउथ अफ्रीका के स्क्वाड। अभी हम देखेंगे, देखिए बांग्लादेश लीजेंड्स की तरफ से अगर आप देखें, अब्दुल रज्जाक, आलमगीर कबीर, आफ्ताब अहमेद, आलोक कपाली, मामूनुर रशीद, नजमुस सादात, धीमान घोष, दोलर महमूद, खलेद मसूद, मोहम्मद शरीफ, मेहराब हुसैन, एराज सानी, मोहम्मद नजीमुद्दीन, अबुल हसन, तुषार इमरान। उसी के साथ दोस्तों देखिए जो कैप्टन रहेगा सादत हुसैन। तो आ, अभी तक एक न्यूज आ, मतलब कॉन्फ्यूज थी कि आ, मोहम्मद रफ़ीक खेलेगा कि नहीं, लेकिन उसकी खेलने की चांसेस अभी तक तो नहीं है। तो यही स्क्वाड रिलीज़ किया गया है बांग्लादेश लीजेंड्स की टीम की तरफ से। अगर रफ़ीक खेले तो वो आपको हमने आपको बता देंगे और एक न्यूज़ के थ्रू, लेकिन फिलहाल देखिए रफ़ीक का खेलने का चांसेस नहीं है और यहाँ पर कैप्टनसी करेंगे सादत हुसैन। दोस्तों अब हम आ, जो दूसरे टीम्स है, देखिए यहाँ पर तीन टीम्स एक साथ हैं, इंडियन लीजेंड्स, न्यूजीलैंड लीजेंड्स, उसी के साथ ऑस्ट्रेलिया लीजेंड्स। तो सबसे पहले देखिए इंडिया लीजेंड्स की तरफ से my most favourite cricketer, god of the cricket, मतलब god of the world cricket, जिसके लिए इंडिया में इंडिया में तो नहीं पूरे वर्ल्ड में क्रिकेट फेमस हुआ है, वो है हमारे सबके god of cricket Sachin Tendulkar ji. तो देखिए कप्तानसी करेंगे इंडिया लीजेंड्स की तरफ से। लास्ट सीजन नहीं खेला था, फिर वापस आ चुके हैं। युवराज सिंह जानते होंगे आप सभी लोग, इरफान पठान है, यूसुफ पठान, हरभजन सिंह, मुनाफ पटेल, बद्रीनाथ सुब्रमण्यम बद्रीनाथ, स्टुअर्ट बिनी, नमन ओझा, Manpreet Gony, Pragyan Ojha, Vinay Kumar, Abhimanyu Mithun, Rajesh Pawar, Rahul Sharma, जो कि हाल ही में कुछ दिन पहले ही रिटायर कर चुके हैं। दोस्तों ये रहेगा इंडिया लेजेंड्स की स्क्वाड। न्यूजीलैंड लेजेंड्स की बात करें, रॉस टेलर कैप्टनसी करेंगे, Jacob Oram, Jamie Howe, Jason Spice, Kyle Mills, Scott Styris, Shane Bond, Dane Brownlie, Bruce Martin, Neil Broom, Aaron Redmond, Anton Dempsey एक बहुत ही बड़े प्लेयर है जो न्यूजीलैंड की डोमेस्टिक टी ट्वेंटी लीगों में भी बहुत ही बड़ा नाम थी। Craig McMillan, Gareth Hopkins, Hamish Bennett. तो ये गई न्यूजीलैंड लेजेंड्स की बात। और ऑस्ट्रेलिया लेजेंड्स की बात करें दोस्तों, शेन वाटसन जो कि कैप्टन रहेगा ऑस्ट्रेलिया लेजेंड्स की तरफ से, बहुत ही बड़े प्लेयर है, आप सभी लोग इनको जानते होंगे, इन, इनके बारे में मतलब अलग से कोई बताने की ज़रूरत नहीं है। Alex Dollar, Ben Dunk, Brad Hodge, Brad Haddin, Stuart Clark, यहाँ पर आएगा Brett Lee, Bryce McGain, Callum Ferguson, ये भी बिग बैश लीग के अंदर बहुत ही बढ़िया नाम है, जो कि लास्ट ईयर में भी खेला सिडनी थंडर्स के लिए, वहाँ पर कैप्टनसी भी कर रहे थे। तो ये भी बहुत ही बढ़िया प्लेयर यहाँ पर आपको खेलते हुए देखने को मिलेगी। Cameron White, George Harlin, Jason Krejza, John Hastings, Dirk Nannes, Nathan Redden, Chad Sears. तो ये रहेगा ऑस्ट्रेलिया लेजेंड्स की स्क्वाड। अब हम देखेंगे दोस्तों बाकी जो दो टीम है, वेस्ट इंडीज लेजेंड्स और इंग्लैंड लेजेंड्स की बात। देखिए वेस्ट इंडीज की तरफ से बात करें, ब्रायन लारा जानते होंगे आप सभी लोग, मतलब one of the best batsman मतलब उनके टाइम का है जो कि ब्रायन लारा। डंजा हयात, देवेंद्र बेसो एक बहुत ही बड़े ऑप्शन बॉलिंग करते हैं, मतलब अभी तो हमें मतलब इनका चेहरा ठीक से पता है। ड्वेन स्मिथ जानते होंगे, Jerome Taylor, Kirk Edwards, Marlon Ian Black, Narsingh Deonarine, Sulieman Benn, Daren Powell, William Perkins, Dario Worthley, Dave Mohammed, Krishmar Santokie. दोस्तों ये रहेगा वेस्ट इंडीज लेजेंड्स की स्क्वाड। अभी हम देखेंगे इंग्लैंड लेजेंड्स की स्क्वाड कैसा रहेगा। Ian Bell, Nicholas Compton, Phil Mustard, Chris Tremlett. देखिए हाल ही में बॉक्सिंग खेलते थे, मतलब बॉक्सिंग में एक बहुत ही बड़ा नाम थे क्रिस टेमलेट, लेकिन पहले जब ये क्रिकेट खेलते थे, टी ट्वेंटी में भी खेला, ओडीआई में भी खेला, बहुत ही बड़े बॉलिंग करते थे, फास्ट बॉलर थे, मतलब हट्टे कट्टे फिगर के थे, लेकिन वो फिर भी बॉक्सिंग में चले गए। फिर यहाँ पर देखिए लीजेंड्स की टीम में खेलेंगे Darren Maddy, Darren Stevens, James Tindall, Ricky Clark, Stephen Parry, Tim Ambrose, Dimitri Mascarenhas, Chris Schofield, Jay Darbach, May Lowe. तो दोस्तों देखिए ये रहेगा कुछ स्क्वाड्स की बात।
अगर आपको एक एक स्क्वाड के एनालिसिस चाहिए तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइए, हम आपको एक एक स्क्वाड के जो प्लेयर्स रहेगा उनको वन बाई वन स्टैट्स और रिसेंट फॉर्म्स के थ्रू आपको समझा देंगे कि कौन कौन से प्लेयर क्रिकेट के साथ बहुत अच्छे से जुड़े हैं और कौन कौन से प्लेयर आपके लिए फैंटेसी के अंदर बहुत ज़्यादा इंपैक्टफुल रहने वाले हैं। तो दोस्तों देखिए, स्क्वाड की बात हमने कर लिया है, अभी आपको थोड़ा सा यहाँ पर फैंटेसी के टिप्स क्या रहेगा वो आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों देखिए, यहाँ पर आपको एक चीज़ ज़रूर देखने को मिलेगा कि many one sided match match इसका मतलब क्या है कि इंडिया के साथ जो भी टीम्स का मैच होगी वो आपको वन साइडेड देखते हुए मिलेंगे। क्योंकि गाइस देखिए, इंडिया के अंदर जो प्लेयर्स है स्पेशली यहाँ पर आपके लिए युवराज सिंह मिलेगी, इरफान पठान मिलेगी, बहुत सारे यंग ऐसे खिलाड़ी हैं जो कि मतलब अकेला ही बहुत कुछ कर सकते हैं। नमन ओझा जो कि लास्ट सीजन बहुत ही बढ़िया खेले और साथ में हमारे पाजी भी है सचिन पाजी, तो वो भी बढ़िया कर सकते हैं। तो इसलिए इंडिया के साथ जो जो मैचेस रहेगा वो आपको वन साइडेड देखने को मिलेगी, तो ये आप ध्यान में रखिए। टेक यंग्स मतलब क्या है कि हर एक टीम का जो यंग खिलाड़ी होते हैं ना, आपको उनको ही पिक करना चाहिए, क्योंकि देखिए ज़्यादातर यहाँ पर एजेड प्लेयर्स के साथ साथ यंग खिलाड़ी जो रहेगा उनको ज़्यादा परफॉर्म करने का मौका मिलेगा, तो इसलिए आपको ज़्यादा यंग प्लेयर्स को लेना पड़ेगा। दोस्तों यहाँ पर देखिए इन्वेस्ट हाई इन जीएल जो कि थर्ड टिप्स है आपके लिए। ये वाले जो मैचेस होते हैं ना, आप तो स्मॉल लीग खेलोगे ही, वो तो आपको मतलब खेलना ही है प्रॉफिट के लिए, लेकिन गाइस देखिए ये वाले मैचेस में आपको ज़्यादा से ज़्यादा जीएल खेलना है। स्पेशली गाइस देखिए best tournament for mini GL जो कि हमने चौथे टिप्स में लिख के रखा है। मिनी जीएल में आप ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्ट करो, क्योंकि देखिए गाइस ऐसे वाले मैचेस में आपको जीएल जीतने के लिए परफेक्ट होते हैं, तो इसलिए ये वाले टूर्नामेंट में जितने मैचेस मिलेगी, शायद आपको आठ है यहाँ पर, आपको सोलह से लेकर बीस तक, मतलब बीस मैच तो आपको आसानी के साथ मिल ही जाएगी। तो इसलिए आपको क्या करना पड़ेगा कि हर एक मैच में लगभग आपको मिनी जीएल या फिर जीएल ट्राई करना चाहिए ज़रूर। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर ये वीडियो कुछ ऐसे सब्जेक्ट्स के बारे में है, शायद आपको पसंद आए होंगे, तो अगर पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना। साथ में दोस्तों अगर आपको ड्रीम इलेवन की फ्री टिप्स चाहिए हर एक मैचेस का, तो आप डिस्क्रिप्शन में दिया गया लिंक में क्लिक करके हमारे telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए। और गाइस वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल के साथ जुड़े रहिए, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए। Thank you so much.